तो हम धन्यवाद देते हैं अपने द्रोही यहोवा अब्बा का आज के सुंदर और अच्छे समय के लिए। यहोवा अब्बा के बड़े अनुग्रह के द्वारा ये संभव हो पाया। प्रिय अजीजों की एक बार फिर से हम यहोवा अब्बा की पवित्र हजूरी में है आज उसके पवित्र वचनों को सीखने के लिए। और आज हम Pey के सेकंड भाग के अंदर है और आज हम Pey के विषय में बहुत सारी भेद की बातों को सीखेंगे। और मैं विश्वास करता हूं कि हम बहुत सारी आशीषों को, बरकतों को अपने जीवन में हासिल करेंगे। प्रिय अजीजों, तो यशुआ है मशीह में मेरा आप सबको शबत शलोम। यहोवा अब्बा आपको बहुत सारी आशीषें और बरकतें दे। आए हम इज़राइल के लिए, यरूशलेम के लिए प्रार्थना करें कि मेरा यहोवा अब्बा इज़राइल को, यरूशलेम को शलोम की आशीषें दे और इज़राइल की जो खोई हुई भेड़ें हैं वो यशुआ है मशीह के नाम से बचाई जाएं और यहोवा एलोहीम उन सब का उद्धार करे यशुआ है मशीह के नाम से, आमीन। तो प्रिय अजीजों, आज हम यहोवा अब्बा के पवित्र वचन से Pey के रहस्य के विषय में, Pey के विषय में सीखने जा रहे हैं। और मैं विश्वास करता हूं कि आप बहुत सारी आशीषों को, बरकतों को अपने जीवन में हासिल करेंगे। और सच में Pey यहोवा की आशीषों से, बरकतों से भरा हुआ है। पिछले भाग में हमने Pey के विषय में सीखा था कि Pey की जो न्यूमेरिक वैल्यू है वो 80 है और उसकी जो आ, जो ऑर्डिनरी वैल्यू है वो 17 है। प्रिय जी, तो हमने इसके विषय में आ, जानकारी प्राप्त की थी। और आज के भाग में हम Pey के पिक्टोग्राफ के ऊपर, उसके तस्वीर के ऊपर, जो कि एशियंट हिब्रू के अंदर जब यहोवा एलोहीम ने जब मूसा को जो हिब्रू प्रदान की, मूसा को जो हिब्रू प्रदान की, वो हिब्रू के वो पिक्टोग्राफ के अंदर हिब्रू थी। और उस पिक्टोग्राफ हिब्रू के अंदर हम क्या रहस्य और क्या भेद यहोवा एलोहीम ने छुपा के रखा है, उन सारी बातों को हम सीखेंगे, जानेंगे। और मैं विश्वास करता हूं कि हम बहुत सारी आशीषों को, बरकतों को अपने जीवन में हासिल करेंगे। प्रिय जीसो, तो Pey की जो पिक्टोग्राफ है वो है होठ, यानी कि मुंह, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं प्रिय जीसो। और आज हम इसके विषय में सीखेंगे क्योंकि ये जो है वो ये साधारण होठ नहीं है, पर ये यहोवा का मुंह है, यहोवा का मुंह है। और यहोवा अपना Pey खोलता है और वो बोलता है, और जब वो बोलता है तो प्रिय जीसो सब कुछ हो जाता है। जब वो बोलता है पहाड़ थर थर कांपते हैं। जब वो बोलता है पानी अपने वजूद में आ जाता है। जब वो बोलता है चांद सितारे अपने वजूद में आते हैं। जब वो बोलता है आकाश के अंदर पक्षियां उड़ना शुरू कर देते हैं। जब वो बोलता है अंधे देखना शुरू करते हैं। जब वो बोलता है गूंगे बोलना शुरू करते हैं। जब वो बोलता है चार दिन का मरा हुआ लाजर कब्र में से बाहर आकर यीशु मसीह के चरणों में बैठ जाता है, उसकी महिमा स्तुति करना शुरू कर देता है। जब यशुआ मशीह बोलते हैं, जब यहोवा एलोहीम बोलते हैं तो अद्भुत कार्य होना शुरू हो जाते हैं प्रिय अजीजों। तो आज हम देखेंगे कि आज हमारे समय में यहोवा कैसे बोल रहा है, कैसे वो बात कर रहा है, कैसे आप यहोवा की आवाज को, यहोवा की बातों को आप अपने जीवन में सीख सकते हैं, उसको रिसीव कर सकते हैं प्रिय अजीजों। आज हम उन बातों के विषय में गौर करेंगे। तो आज हम आ, Pey के विषय में सीखेंगे, होठ के विषय में सीखेंगे, मुंह के विषय में सीखेंगे कि बाइबल अब मुंह के विषय में क्या बयान करती है। याद रखिए प्रिय अजीजों, जब जब यहोवा ने बोला है वो बातें पूरी हुई है, वो बातें हो गई हैं। लेकिन आज हम ये देखते हैं कि जब से यीशु मसीह स्वर्ग में चले गए, एक ऐसा समय था जब यहोवा ने स्वयं अपने लोगों से बातचीत की, उसके बाद पुत्र ने आकर लोगों से बातचीत की, और आज हम ये देखते हैं कि पवित्र आत्मा जो प्रकट रूप से तो नहीं है, लेकिन विश्वास के द्वारा आज मेरे और आपके अंदर है, वो हमारे द्वारा बात करता है। अगर आप बाइबल को ध्यान से पढ़ते हैं तो जो यहोवा का नबी होता है वो यहोवा का मुंह है। नबी की जो सेवकाई है वो यहोवा का मुंह है, और जो अपने नबी को एज अ होठ के रूप में, एज अ मुंह के रूप में, क्योंकि बाइबल के अंदर एक बात लिखा है कि हम सब मसीह की देह की अंग है और हर अंग का काम अपनी अपनी जगह पर अलग अलग है। तो ऐसी जो नबी का काम है वो मुंह का काम वो कर रहा है, मसीह के मुंह का काम, होठों का काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो यहोवा का पैगाम, यहोवा का संदेश लोगों तक पहुंचा रहा है। इसलिए वो यहोवा का नबी है, वो यहोवा का मुंह है। तो जब आप बाइबल को बयान पढ़ते हैं, बाइबल के अंदर लिखा हुआ है, यहोशू को यहोवा एलोहीम ने कहा कि मेरा दास मूसा अब वो मर गया है और मैं चाहता हूं कि यहोशू तू उसकी जगह इज़राइलियों को तू कनान में लेकर जाएगा, तू उनकी अगुवाई करेगा और मैं तेरे साथ साथ रहूंगा, जहां जहां तू जाएगा वहां वहां मैं तेरे साथ रहूंगा। पर एक ही कंडीशन है, एक ही शर्त है, एक ही बात का तुझे बड़ा खास ध्यान रखना पड़ेगा, बड़ा उस बात के ऊपर तुझे अपना चित्त लगाना पड़ेगा, एक ही बात के ऊपर। वो क्या है? जब आप यहोशू एक अध्याय उसके आठ वचन को पढ़ते हैं तो लिखा है कि व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित्त से कभी उतरने ना पाए, इसी में रात दिन ध्यान दिए रहना, इसीलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे और तू प्रभावशाली हो जाएगा। ये कमांडमेंट्स है यहोवा एलोहीम का, ये यशुआ मशीह में ये आज्ञा है कि व्यवस्था की जो पुस्तक है जो यहोवा का वचन है, जो यहोवा का दबेर है, यहोवा का कलाम है, वो तेरे चित्त से उतरने ना पाए। लेकिन इसी वचन को जब आप इंग्लिश में पढ़ेंगे या इब्रानी भाषा में पढ़ेंगे, हिब्रू भाषा में, ओरिजिनल भाषा में पढ़ेंगे, तो यहां पर चित्त नहीं लिखा हुआ, यहां पर चित्त नहीं लिखा हुआ, यहां पर क्या लिखा है इंग्लिश में मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं। This book of the law shall not depart out of your mouth. यहां लिखा है तेरे मुंह से, तेरे होठों से व्यवस्था की जो पुस्तक है, वचनों की जो बातें हैं, वो तेरे होठों से कभी भी हटने ना पाए, तेरे मुंह से कभी भी हटने ना पाए। याद रखें यीशु मसीह ने क्या कहा था। यीशु मसीह ने कहा जो कुछ भी इंसान के हृदय में है, इंसान के मन के अंदर भरा हुआ है, वही उसकी जुबान के ऊपर आ जाता है। तो यदि हम, मैंने और आपने यदि अपने हृदय को यहोवा के वचन से भरा हुआ है, उसकी तोरा से, उसकी व्यवस्था से भरा हुआ है, तो जब हम बातचीत कर रहे होंगे, जब हम हमारे मुंह से कुछ भी निकलेगा तो वो जो भी कुछ निकलेगा वो वचन के अनुसार ही निकलेगा, वो वचन ही निकलेगा। क्यों? क्योंकि अंदर क्या भरा हुआ है? अंदर वचन भरा हुआ। हो नहीं सकता कि अंदर गंदगी भरी हो और बाहर अच्छा आ जाए। हो नहीं सकता कि अंदर वचन भरा है, अंदर बहुत अच्छा अच्छा अच्छी अच्छी बातें हैं और बाहर मुंह के ऊपर गंदी बातें हैं। ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए यहोशू को कहा कि व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे होठों से। अब ऐसा क्यों कहा है? क्यों? ध्यान दे प्रिय अजीजों, यहोवा ने मूसा को इस बात को कहा था कि मूसा मैं आप चलूंगा और तुझे विश्राम दूंगा। जो तुम्हें जयवंत करता है वो तुम्हारा सेनाओं का यहोवा है, वो तुम्हारे आगे आगे चलेगा और वो दुश्मनों से लड़ेगा और वो तुम्हें जयवंत करेगा। ये यहोवा के कलाम थे, यहोवा के वचन थे। और यहोवा का जो वचन था वो किस प्रकार से हमें इंस्ट्रक्शन देते हैं, हमें गाइडलाइंस देते हैं, हमें बताते हैं कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना। अब प्रिय जी, जब यहोशू को इजरायली कौम की अगुवाई करनी थी तो उस भीड़ के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग थे जो नेगेटिव थे, जो सोचते थे कि नहीं हो सकता और इसी कारण से वो जंगल में नाश हो गए। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो गुनाह करने वाले थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो पाप में गिरने वाले थे।
तो जब वो लोग गलत बोलते तो बहुत सारे लोगों को अपनी तरफ कर लेते थे, और जिनको वो अपनी तरफ कर लेते थे वो भी गलत बोलना शुरू करते थे, वो भी व्यवस्था के खिलाफ, वचनों के खिलाफ बोलते थे। अब आप एक बात को सोचें कि जब भीड़ डर गई, घबरा गई, तो क्या उनके होठों से वचन निकलेगा? वचन नहीं निकलेगा, डर की और घबराहट की बातें बाहर आएंगी। यदि उनके अंदर गुनाह भरा हुआ है तो क्या वो, वो यहोवा की स्तुति महिमा कर पाएंगे? नहीं, उनके अंदर से क्या गलत चीजें निकल के आएंगी। तो इसीलिए यहोशू को कहा कि व्यवस्था की जो पुस्तक है, चाहे परिस्थिति कैसी भी हो, चाहे हालात कैसे भी हो, तुझे ये बातें ही अपने मुंह से निकालनी है। जब लोग नेगेटिव बातें करेंगे, लोग डरे होंगे, घबराए होंगे, या गलत बोलेंगे या बलवा करेंगे या पाप करेंगे, तो आपको क्या करना है? आपको वचन के अनुसार बोलना है, वचन के खिलाफ नहीं बोलना। जो जो अगुआ करने वाला होता है, जो गाइडेंस करने वाला होता है, जो अगुवाई करने वाला होता है, उसे हमेशा ये याद रखना है कि उसे जो कुछ भी बोलना है वो वचन के अनुसार बोलना है, वचन से बाहर कुछ भी नहीं बोलना। और यीशु मसीह ने क्या कहा कि जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तुम सामर्थ पाओगे, यरूशलेम, यहूदिया और सामरिया और पृथ्वी के छोर तक तुम मेरे गवाह बन जाओगे, तुम मेरे मुंह बन जाओगे, तुम मेरे नबी बन जाओगे, और तुमसे मैं नबी के रूप में काम लूंगा, और तुम क्या करोगे? पृथ्वी के छोर तक जाकर मेरी गवाही दोगे। तो यीशु मसीह ने मुझे और आपको चुना है कि हम यीशु मसीह के गवाह ठहरे, यीशु मसीह की गवाही दे। सुसमाचार की बातें हमारे होठों से कभी भी हटनी नहीं चाहिए, चाहे परिस्थिति, चाहे हालात कुछ भी हो, बीमारी चाहे कितनी भी बड़ी हो, लोग चाहे कितने भी नेगेटिव क्यों ना हो, हालात, समस्याएं, परेशानी चाहे कितनी भी ज्यादा क्यों ना हो, सुसमाचार की बातें मेरे और आपके होठों से हटना नहीं चाहिए। प्रिय अजीजों, ये हमारे होठों पर बनी रहनी चाहिए, क्योंकि मैंने और आपने यहोवा के कामों को देखा है, मैंने और आपने यशुआ हमशिया के कामों को देखा है, और हमें उसके कामों की महिमा करनी है। बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो नेगेटिव होंगे, जो घबराए होंगे, जो डरे हुए होंगे, और वो आपके भी ईमान को कच्चा करने की कोशिश करेंगे, वो आपको भी गिराने की कोशिश करेंगे, वो आपको भी भटकाने की कोशिश करेंगे। लेकिन याद रखें, हम भटकने वाले नहीं हैं, हम गिरने वाले नहीं हैं, पर हम अंत तक स्थिर रहने वाले हैं ताकि जीवन का मुकुट प्राप्त करें। प्रिय यीशु, तो यहोशू को इस बात को बताया गया कि ये जो यहोवा की तोरा है, व्यवस्था की ये बातें हैं, वचन है, वो तेरे होठों से हटने नहीं पाए। और जब तू रात दिन इसके अनुसार ध्यान लगाएगा, इसके अनुसार करेगा, तो फिर तेरे सारे काम सफल होंगे। और कलीसिया को भी ये इंस्ट्रक्शन है, कलीसिया को भी यहोवा का ये कमांडमेंट है कि सुसमाचार हमारे होठों से कभी भी हटना नहीं चाहिए। सुसमाचार क्या है? यीशु मसीह मेरे और आपके लिए मारा गया, वो गाड़ा गया और तीन दिनों के बाद मुर्दों में से जी उठा। ये सुसमाचार है प्रिय यीशु। ये सुसमाचार है कि जब तुम तौबा करोगे तो मन फिराओगे, यीशु मसीह तुम्हारे पापों को क्षमा करेगा। ये सुसमाचार है कि जब कोई दुखी है, कोई बीमार है, वो यीशु मसीह के पास आएगा, वो चंगाई को पाएगा। ये सुसमाचार है कि हम उसकी आज्ञाओं का पालन करें ताकि अनंत जीवन में बने रहे। ये सुसमाचार। तो मेरे और आपके होठों से वचन नहीं हटना चाहिए। याद रखें, हम यहोवा का मुंह है। हम इस बात की भविष्यवाणी करते हैं और इस बात की गवाही देते हैं कि यीशु मसीह शीघ्र बादलों के ऊपर आने वाला है और हम हवा में उठा लिए जाएंगे और अपने यीशु मसीह से मिलेंगे। और ये बात भविष्य में होने वाली है। किसी ने इस बात को देखा नहीं है, किसी ने इस बात के ऊपर ओ कोई रिसर्च नहीं किया, लेकिन हम इस बात की भविष्यवाणी करते हैं पवित्र आत्मा में होकर, क्योंकि जब आप प्रकाशित वाक्य बाईस अध्याय सत्रह वचन को पढ़ते हैं तो लिखा है आत्मा और दुल्हन दोनों कहती है आ, और सुनने वाला भी कहे आ, और जो प्यासा हो वो आए और जीवन के जल में से सेत मेत होकर पी ले। इस बात की गवाही आज हम रुआ कदोश में होकर देते हैं कि यीशु मसीह शीघ्र आने वाला है, यीशु मसीह जल्दी आने वाला है इस संसार का न्याय करने के लिए। यीशु मसीह जल्दी आने वाला है कलीसिया को बचाने के लिए, कलीसिया को अपने साथ लेकर जाने के लिए वो शीघ्र आने वाला है। और आज हम उसके नबी हैं, हम यहोवा के नबी हैं, हम यहोवा के मुंह हैं। आज यहोवा मेरे और आपके होठों को इस्तेमाल कर रहा है, हमारे होठों को ले रहा है अपनी महिमा के लिए। प्रिय अज़ीज़ों, क्या आज आपके होठ यहोवा की महिमा के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं? पे यहोवा का मुंह है, यहोवा का मुंह है। और हमने देखा था कि जैसे ही मूसा अस्सी साल का हो गया, यहोवा ने उसका इस्तेमाल अपने मुंह के रूप में किया और यहोवा मूसा के द्वारा बात करता था और मूसा यहोवा की बातों को यहोवा से लेकर लोगों तक पहुंचाता था। आज मुझे और आपको यहोवा की बातों को, यीशु मसीह की बातों को पवित्र आत्मा से लेना है, लोगों तक लेकर जाना है। उसका सुसमाचार, उसका पैगाम हमें दुनिया के छोर तक लेकर जाना है। हमारे जीवन के द्वारा गवाही फैलनी चाहिए ताकि हमारे जीवन के द्वारा मेरे एलोहिम यहोवा को महिमा मिलने पाए। प्रिय अज़ीज़ों, लेकिन आज बहुत दुख की बात है कि जिन होठों के द्वारा यहोवा की वचन की मनादी होनी चाहिए, जिन होठों से यहोवा के वचनों की की महिमा होनी चाहिए, वचनों का गुणगान गुणगानुवाद होना चाहिए, जिन होठों के द्वारा यहोवा के वचन की व्याख्या होनी चाहिए, वचन की तारीफ होनी चाहिए, सुसमाचार का प्रचार होना चाहिए, आज उन्हीं होठों से हम चुगली करते हैं, निंदा करते हैं, पाप करते हैं, और उन होठों पे वचन तो बहुत दूर चला गया है, पर आज उन होठों पे क्या है? पाप भरा हुआ है, बुराई भरी हुई है, दुष्टता भरी हुई है, क्रोध भरा हुआ है, एक दूसरे के ऊपर दोष लगाते हैं इन्हीं होठों से, इन्हीं होठों से। आज ये होठ हमारे क्या यहोवा की महिमा के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं? हमें इस बात के ऊपर गौर करना है। अगर नहीं हो रहे तभी आज हम अपने जीवन में सफल नहीं है, नहीं हो रहे इसलिए आज हम तैयार नहीं हैं, और जब यीशु मसीह आएगा हम नहीं जा पाएंगे उसके राज्य में, हम रह जाएंगे। प्रिय अजीजों, सुलेमान इस बात को कहता है, जीभ के वश में जीवन और मौत दोनों हैं, और जो कोई इसको काम में लाना जानता है इसके फल को वो भोगेगा। आप कैसे अपने जीभ को इस्तेमाल कर रहे हैं, कैसे आप अपने मुंह को इस्तेमाल कर रहे हैं, यहोवा का नबी बनकर या दुष्ट का नबी बनके। आज बहुत सारे झूठे भविष्यवक्ता नबी उठ खड़े हुए हैं जो झूठी बातों के द्वारा लोगों को भरमा रहे हैं। प्रिय अजीजों, आप कौन सा काम कर रहे हैं? आप अपने जीवन के ऊपर गौर करें। जब आप याकूब तीन अध्याय को पढ़ेंगे, दो वचन से मैं पढ़ रहा हूं, यह लिखा है कि इसलिए हम सब बहुत बार चूक जाते हैं, और जो कोई वचन में नहीं चूकता वह मनुष्य सिद्ध है और सारी देह पर भी लगाम लगा सकता है। जब हम अपने अपने आप को वश में करने के लिए करने के लिए घोड़ों के मुंह में लगाम लगाते हैं तो हम भी उसकी सारी देह को भी घुमा सकते हैं। और वो एक उदाहरण देता है कि एक जहाज होता है और एक पतवार, छोटी सी पतवार के द्वारा माझी उसको अपनी इच्छा के अनुसार जिधर चाहता है उधर मोड़ देता है। उसी प्रकार से हमारा मुंह, हमारा जीभ एक छोटा सा अंग है। वो आपको जूते भी पड़वा सकता है और वो आपको फूलों की हार भी पड़वा सकता है। वो आपको स्वर्ग भी लेकर जा सकता है, वो आपको नरक में भी लेकर जा सकता है। फैसला आपके हाथों में है कि आपको उसका उपयोग कैसे करना है, आपको उसको उसका उपयोग किस प्रकार से करना है, यह फैसला आपको लेना है।
प्रिय अज़ीज़ों, इन होठों को यहोवा की महिमा के लिए इस्तेमाल करें। इधर उधर की बुराइयों को छोड़कर, इधर उधर की बातों को छोड़कर, जब हम एक दूसरे से बात करते हैं फोन के ऊपर, जब हम मिलते हैं, जब हम कहीं भी जाते हैं, तो हम यहोवा के वचन की मनादी किया करें। हम उस समय यहोवा के वचनों का डिस्कशन किया करें। उस समय हम यहोवा के वचनों को एक दूसरे के साथ बांटे, एक दूसरे से पूछे, एक दूसरे से सुने, क्योंकि व्यवस्था में यही लिखा है, यहोवा के वचनों में लिखा है कि जब तू अपने घर में जाता है तो अपने बाल बच्चों को समझा कर सिखाया करना, उनके साथ वचन के अनुसार बातचीत किया करना। ये मेरे अदनोई की आज्ञा है। इसलिए प्रिय अज़ीज़ों, चाहे आप जहां भी हो, जो कुछ भी करें, हर समय आपके होठों के ऊपर वचन हो। कहीं ये होठ, कहीं ये जीभ आपको नरक की ओर ना ले जाए। इसलिए इसका बहुत बहुत सोच समझकर सावधानी के साथ इस्तेमाल करें ताकि आप इसके अच्छे फलों को खाएं प्रिय अज़ीज़ों। इसलिए यहोशू को यह आज्ञा दी कि यहोवा के वचन तेरे होठों से, तेरे मुंह से हटने नहीं पाए। कलीसिया को कहा कि सुसमाचार तेरे तुम्हारे होठों से हटने ना पाए, जाके गवाही दो, तुम मेरे गवाह हो। और यशायाह को कहा कि मैं अपना वचन तेरे मुंह में डाल दूंगा और वो तेरे बेटे से, तेरे पोतों से कभी भी हटने नहीं पाएंगे। ये यहोवा की प्रतिज्ञा कलीसिया के लिए है, मेरे और आपके लिए है कि उसके वचन हमारे हृदय में रहे, हमारे होठों में रहे, हमारे मन में रहे और हर समय हम सिर्फ उसके वचन की मनादी किया करें प्रिय अज़ीज़ों। तो ये हमने आप Pey के पिक्टोग्राफ के विषय में सीखा है प्रिय अज़ीज़ों। और जब आप Pey को खोलेंगे तो Pey की जो स्पेलिंग है वो है Pey और हे, Pey और हे। Pey और हे का अर्थ होता है, Pey का अर्थ है मुंह और हे का अर्थ होता है अनुग्रह, प्रकाश, अनुग्रह। हे को इब्रानी भाषा में अनुग्रह के रूप में देखते हैं या प्रकाशन के रूप में देखते हैं, प्रकाश के रूप में देखते हैं। तो फिर हमें Pey के अंदर क्या मिलता है कि जब आप मुंह खोलें तो प्रकाश की बातों को बताएं। जब आप मुंह खोलें अनुग्रह आपके होठों से निकलना चाहिए, अनुग्रह की बातें होनी चाहिए ताकि दूसरा सामने वाला यहोवा के अनुग्रह को रिसीव करे, सामने वाला यहोवा की दया को रिसीव करे। यहोवा का अनुग्रह, आपको अनुग्रह से भरी हुई बातों का बयान करना है, अंगीकार करना है, क्योंकि वचन के अंदर लिखा है कि हम अपने आ, धन्य आशा को, अपने होठों के अंगीकार को दृढ़ता से थाम के रखें, क्योंकि जिसने प्रतिज्ञा की है, इब्रानियों 10 अध्याय तेरह तेईस वचन के अंदर लिखा है कि जिसने प्रतिज्ञा की वो सच्चा और विश्वास योग्य है। इसलिए प्रिय अज़ीज़ों, मेरे और आपके होठों से अनुग्रह झलकना चाहिए, अनुग्रह टपकना चाहिए। हम अनुग्रह से भरी हुई बातों को बोलें।
हम एक दूसरे के लिए दया को बोले, क्षमा को बोले। ऐसा ना बोले कि तेरे ऊपर दंड आ जाएगा, तेरे ऊपर वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। नहीं, हम उसे बताएं यीशु मसीह आपको प्रेम करता है। जब आप अपने पापों को मान लेंगे, जब आप अपने गुनाहों को छोड़ देंगे, वो आपके ऊपर अनुग्रह करेगा, वो आपके ऊपर दया करेगा, वो आपके सारे अपराधों को क्षमा करेगा और आपको शुद्ध करेगा, आपको नया करेगा और आपका जीवन बदल जाएगा। प्रिय अजीजों, अनुग्रह की बातें आप एक दूसरे के साथ बांटें। अपने लिए अनुग्रह से भरी हुई बातों से को बोले कि यीशु मसीह आपके अनुग्रह के द्वारा मेरे लिए सब बातें मिलकर भलाई को उत्पन्न करेंगी। यीशु मसीह आपके अनुग्रह के द्वारा जब मैं इस दुनिया को छोड़ूंगा तो मैं स्वर्ग के राज्य में उठा लिया जाऊंगा। यीशु मसीह आपके अनुग्रह के द्वारा ओ जब मैं इस दुनिया को छोड़ूंगा उस समय मैं सौ परसेंट धार्मिकता में होऊंगा और मैं जीवन की पुस्तक में मेरा नाम लिखा होगा। आप ये अंगीकार करें, यीशु मसीह आपके अनुग्रह के द्वारा आपने जीवन की पुस्तक में मेरा नाम लिखा है। यीशु मसीह आपने अपने अनुग्रह के द्वारा मुझे बचा लिया है। यीशु मसीह आपने अपने बड़े अनुग्रह के द्वारा ओ मेरे सारे गुनाहों को क्षमा कर दिया है, मेरी सारी बीमारी को चंगा कर दिया है। ऐसा अंगीकार करें। जब आप अनुग्रह की बातों को बोलेंगे, याद रखिए यीशु मसीह आपके अंगीकार का महायाजक है। वो आपके इन पवित्र शब्दों को ले जाकर पिता के पास रखेगा और पिता कहेगा आमीन, जैसा मेरे बच्चों का विश्वास है वैसा उनके लिए हो जाए। लेकिन जब आप नेगेटिव बातों को बोलेंगे, जब आप चुगली, निंदा और गलत बातों को बोलेंगे, तो उन गलत बातों को शैतान पकड़ेगा और वो आपके ऊपर दोष लगाएगा और आपके ऊपर दोष लगाकर आपके बोले गए शब्दों के द्वारा वो आपके साथ करेगा। प्रिय अजीजों, इसलिए सावधान, आप क्या बोल रहे हैं। आप यहोवा के नबी हैं, आप यहोवा के मुंह हैं और आपको सबसे ज्यादा हिसाब देना पड़ेगा। इसीलिए सावधान, आप अपने होठों से क्या बोल रहे हैं। जो आप बोएंगे वही आप काटेंगे। तो आज हमने Pey के सेकंड भाग में आ, Pey के विषय में सीख लिया है प्रिय अजीजों, उसके पिक्टोग्राफ के विषय में, उसकी स्पेलिंग के विषय में। और मैं विश्वास करता हूं कि आपने बहुत सारी आशीषों को, बरकतों को हासिल किया है। तो मेरा अदोनाई यहोवा आपको बहुत सारी आशीषें और बरकतें दे। अगले भाग में हम आ, अगले अल्फाबेट के विषय में सीखेंगे। तब तक के लिए मेरा यहोवा आपको बहुत सारी आशीष और बरकतें दे। और सादिक के विषय में अगले हफ्ते हम सीखेंगे। तब तक के लिए मेरा अदोनाई आप सबके साथ हो, आपको बहुत सारी आशीषें और बरकतें दे। आप सबको शब्बत शलोम, आमीन।